OMG 2 के मेकर्स ने तो निर्लज्जता की पूरे सारी हदें ही पार कर दी। इसका जो है ऑफिशियल CENSOR BOARD रिपोर्ट आ चुका है, जहां आपको ही पता चल ही गया होगा इस फिल्म को जो है ए सर्टिफिकेट मिला है, जहां इसमें सजेस्ट किया गया है कि 27 कट, कट्स लगे हैं इस फिल्म में, जो 27 से ज़्यादा कट्स लगाए गए हैं। आप सोच सकते हैं, एक फैमिली फ्रेंडली फिल्म जिसको बोला जा रहा था OMG 2, एक भगवान भक्ति की कहानी, उसमें जो 27 कट्स क्यों लगे होंगे आप सोचेंगे। तो देखो इसमें जो है Akshay Kumar का जो रोल था, भगवान शिव का रोल जो जिनको बताया जा रहा था भगवान शिव का जो रोल है इसमें, इसमें उनको चेंज करके क्या बनाया गया, द मैसेंजर ऑफ गॉड, अर्थात अब्राहमिक रिलीजन के जो पार्ट होते हैं, जो उनकी स्टोरीज होती है, उसको इसमें थोपा जा रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ भगवान स्वयं अवतार लेके आते हैं, भक्त की सहायता के लिए भगवान स्वयं दौड़े चले आते हैं, लेकिन Akshay Kumar क्या बनेंगे, द मैसेंजर ऑफ गॉड, ठीक है। और उसके बाद इसमें जो है बहुत सारे कट्स लगे, बहुत सारे बीप लगे हैं, जिसके बारे में मैं आपको पढ़ पढ़ के सुना रहा हूँ। देखो आप रिपोर्ट देख सकते हैं, जिसमें वर्ड्स लाइक शिवलिंग, योनि, पाप और बहुत सारे शब्द हैं जो कि हाँ Sanatan का पार्ट है। इसमें जो है यहाँ पे जो है बीप कर दिया गया है, फिर डायलॉग्स को चेंज कर दिया गया है, जैसे कि राम सेतु में किया गया था, जहाँ राम राम बोला जाता था वहाँ Shree Ram Shree Ram ऐड किया गया था, जो कि भर भर आपको एकदम से दिख रहा था, थिएटर्स में नोटिस हो रहा था। इसी कारण से तो ऐसी फिल्म जो हिपोक्रेसी के लिस्ट में आती है, इसके लिए मोदी जी यही कहते हैं।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
तो ऐसी फिल्मों को इसीलिए जो बैन कर देना चाहिए। तो इस फिल्म को ए सर्टिफिकेट देकर रिलीज़ क्यों किया जा रहा है, इसको डायरेक्ट बैन करना चाहिए। और Hindu सनातनियों के जो है मन को आहत ना हो इसलिए सर इस सारे कट्स लगा है। लेकिन ये फिल्म के जो मेकर्स हैं, Akshay Kumar, so called Akshay Kumar the देशभक्त, इन लोगों को शर्म नहीं आई कि Sanatan के बारे में ऐसे फिल्म बनाते हुए अभी 2-3 बार उनकी जो इतने सारी फिल्में धड़ाम से नीचे गिर चुके, फ्लॉप हो चुके, फिर भी इन लोगों को जो है एक भी नाम का निर्लज्जता, इन लोगों को एक भी शर्म नहीं आई कि आदि, आदि पुरुष का किस तरह से बुरा हाल हुआ था कि आज तक उसके मेकर जो है मुँह छुपाते हुए भाग रहे हैं। लेकिन इन लोग को शर्म कहाँ आएगी, इन लोग में शर्म नाम की चीज़ ही नहीं है, पैसा के लिए ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। आइए कुछ, कुछ जो है 27 कट्स में कुछ हुए हैं कट्स, उनके बारे में बात करते हैं। जैसे कि एक कट है जहां जो है वही सबसे बड़ी बात है कि भगवान शिव के रोल के जगह में Akshay Kumar को जो है द मैसेंजर ऑफ गॉड का जो है रोल दिया गया है। दूसरा एक जो न्यूडिटी वाली सीन थी जिसमें जो है नागा साधुओं को जो है पूरी तरह से दिखाया गया था, उसको जो है इन्होंने जो है या तो ब्लर कर दिया है या तो उसको भी शायद काट दिया गया है। और, और पढ़ते हैं, एक टेम्पल में अनाउंस होता है कि भगवान जो है महिलाएं भगवान को नहीं देख सकती या इस प्रकार से कुछ है, उसमें जो है उसको बदल के जो है वो लाल शर्ट वाले भैया इस प्रकार से जो है बाबा का ध्यान करते रहे, इस प्रकार जो उसको बदल दिया गया है। और एक नाम था स्कूल सवोदय नाम का, उसको भी शायद इन्होंने चेंज कर दिया गया। और एक डायलॉग है वहाँ मदिरा चाहे चढ़े हैं, इसको जो है उसको चेंज करके अल्कोहल जोड़ दिया गया है। इस प्रकार 27 अब चेंज किए हैं तो सोचो इसमें किस प्रकार से चेंज किए। इसमें जो है वो जो बहुत वाहियात वाहियात टाइप के डायलॉग्स भी रखे गए, जहाँ एक जो है पॉइजन रखा था उसमें जो रेड पॉइजन रखा था उसको इन्होंने शायद ब्लर कर दिया है। क्या उसके पास Akshay Kumar का जो डायलॉग है जो कि भगवान शिव बने थे, अब वो हो चुके हैं मैसेंजर ऑफ गॉड, उनका एक डायलॉग आता है मैं इसमें टांग क्यों अड़ाऊँ। और उनका एक डायलॉग आता है कि बाल बड़े रखोगे तो क्या रुपए मिलेंगे। मतलब इनका कहना है कि हमारे जो बाबा होते हैं वो फर्जी होते हैं, जो कि बहुत सारे होते भी हैं, मैं मैं नहीं कह रहा नहीं होते, लेकिन जो सत्य Sanatan के जो रक्षा करते हैं उनको भी जो है ये लोग क्या है इसी चपेट में लेते हैं। और इनका कहना है कि जो Sanatan के प्रति जो बोलते हैं वो केवल फ्रॉड ही होते हैं। मतलब जो जिनके बड़े बाल है, जो साधु है, वो केवल क्या है, वो केवल भांड है, वो जो है केवल नौटंकी करते हैं, ढकोसला करते हैं, अर्थात उन्हें कोई ज्ञान नहीं है। और इसमें जो है भगवत गीता को लेके, शिवलिंग को लेके, योनि को लेके और बहुत सारे उपनिषदों को लेके, अथर्ववेद को लेके, द्रौपदी को लेके, पांडवों को लेके, भगवान श्री कृष्ण चंद्र को लेके, गोपियाँ को लेके, रासलीला को लेके क्या क्या इन्होंने शब्द प्रयोग किया होगा जिसको देखो कट किया गया है, बैन किया गया है या फिर उसको जो है CENSOR BOARD द्वारा बीप कर दिया गया है। तो सोचो इन लोगों ने कितने हद तक जो है Sanatan धर्म को इसमें जो है गलत तरीके से दिखाया होगा। ये तो बस सोच के मेरे खून खोलने लग रहा है अभी से, क्योंकि इसमें ऐसे ऐसे शब्द ऐसे लिखे लिखने में देखने में CENSOR BOARD का आप रिपोर्ट देखेंगे तो इतना आपको लगेगा गुस्सा कि सोचो अगर असली में ऐसे देखते तो क्या होता। मतलब पीके की और साले जितने भी हमारे फिल्म आए हैं आदि पुरुष के सारी हदें इन्होंने पार कर दी है। लग रहा है कि Sanatan को जो है किस तरह से बेइज्जत किया जाए, इन लोगों को बिल्कुल भी शर्म नहीं आ रही है। और Akshay Kumar बोलते हैं कि आप तैयार रहें, इसका रिलीज़ हम करवा के रहेंगे। देखो Akshay Kumar का आप जो है एक ट्वीट पढ़ सकते हैं, जहां मैं आपको इसके बारे में दिखाता हूं कि Akshay Kumar ने ट्वीट किया था कि रख विश्वास, जो उनका डायलॉग आता है ना, रख विश्वास, बाकी सभी को टैग किया गया है। तो इन लोगों को इतने में भी जो इन लोगों को शर्म नहीं आ रही। वही कहते हैं कि पैसा के नाम से आजकल जो लोग हैं अपने आप को शर्म बेच के खा जाते हैं। बहुत सारी बातों का इसमें जो है कट किया गया है, जहाँ अननेचुरल सेक्स को लेकर सेक्स वर्कर जो है एक उप-, उपनिषद स्क्रिप्चर्स को दिखाती है। मतलब कुछ भी गड़बड़ है, कुछ भी इन लोग को हो रहा है तो ये केवल सिर्फ जो है Sanatan को टारगेट करेंगे। और इतना घटिया घटिया शब्द है इसमें दिया गया है, जैसे कि एक डायलॉग आप सुनिए, एक डायलॉग है vulgar gestures by quote orderly during the dialogue, स्त्री की योनि हवन कुंड है। मतलब आप सोच सकते हो दो, दो जगह पे ये बोला गया है, ऐसा कहा जा रहा है, इसको भी शायद कट कर दिया गया है या फिर जो है इसको बैन कर दिया गया है, पता नहीं इसमें क्या वो लोग चेंज करेंगे। लेकिन आप सोचिए कि ये, ये लोग क्या दिखाना चाहते हैं, ये लोग करना क्या चाहते हैं, मास्टरबेशन को ये जो है नॉर्मलाइज करना चाहते हैं। इसमें भी उसके बारे में बहुत सारे लिखा है, आप एक बार जाके पढ़िए CENSOR BOARD का आप रिपोर्ट देखिए कि उसमें इन लोगों ने क्या क्या कट किए हैं, उन्होंने क्या क्या जोड़ा था और अब क्या चेंज किया है। ये Movie जो है धड़ाम से गिर चुकी है, इसकी जो है सच्चाई सबके सामने आ ही चुकी है। मैं पहले से टीजर से इसके पहले से ये बात कर रहा हूँ कि ये Movie बिल्कुल भी नहीं चलने वाली है, क्योंकि ये सनातनियों के जो है भावनाओं के साथ खेल रही है, उसको आहत कर रही है। इसके बाद Akshay Kumar मेरे को नहीं लगता कि मुंह दिखाने के लायक भी बचेंगे। और OMG 2 के नाम पे जो है भगवान शिव के नाम पे ये लोग क्या बेचना चाहते हैं, Har Har Mahadev के नारे लगाने से, जैसे कि आदि पुरुष वाले समझते थे बंदर को थिएटर में भेजने से हनुमान जी के नाम पे हम सभी देखने चले जाएंगे, क्या ऐसे होता है?
बॉस ये ये सब दोगलापन है।
क्या सनातनी सच में आज इतने मूर्ख हो चुके हैं? तो ये बिल्कुल गलत सोच है। आप इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए, आप इस पर डीप थिंकिंग करने की जरूरत है। आप स्वयं जाके CENSOR BOARD की रिपोर्ट को जो है अपने प्लेटफॉर्म से सोशल मीडिया पे शेयर कीजिए, क्योंकि Sanatan को जो है मजाक उड़ाने वालों को अब नहीं छोड़ा जाएगा, उनकी बात बिल्कुल नहीं सुनी जा सकती, उन्हें बिल्कुल हल्के में नहीं जाता, क्योंकि हमारे जनरेशन को ये क्या फ़र्क पड़ेगा। आप सोचिए, इसको देखेंगे वो लोग तो शिवलिंग योनि को लेके जितने सारे बड़े बड़े शब्द लिए, रासलीला को लेकर, भगवान श्री कृष्ण चंद्र के चरित्र को लेकर कैसे सवाल उठाए जाते हैं, शिवलिंग को लेकर कैसे सवाल उठाए जाते हैं, आप सभी जानते हैं।
इस बात की सच्चाई सामने आने की आवश्यकता है। इसके बारे में युवा को आज जो है, युवा को आज युवा जो पीढ़ी है उसको जो स्वयं रिसर्च करने की जरूरत है। ऐसे घटिया लॉजिक के साथ, ऐसे घटिया फिल्म मेकर्स के साथ हम लोग जो है अपना दो सौ ढाई सौ रुपये खर्च करके बिल्कुल इस फिल्म को नहीं देखेंगे। ये लोग कहते हैं ना, Akshay Kumar का ही बयान है कि आप दूध क्यों चढ़ाते हो, उससे अच्छा गरीब को दान करो, तो मैं दूध, दूध भी चढ़ा लूँगा और गरीबों को भी दान करूँगा और मेरा खुद का पेट भर जाएगा दो सौ में, इतना मेरे पास पर्याप्त है। लेकिन आपकी इस घटिया फिल्म को देखने में मैं नहीं जाऊँगा। आप इस बारे में क्या करें कमेंट्स को जो बताइएगा। जय Shree Ram, Har Har Mahadev. और।